अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम यूनिट नंबर फोर का टॉपिक जो पढ़ने जा रहे हैं उसका नाम है strategies for provisioning literacy classroom. So हम प्रोविजनिंग को ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि प्रोविजनिंग ये है कि मैक्सिमम मटेरियल क्लास में प्रोवाइड किया जाए जो कि लिटरेसी को सपोर्ट कर सके। अगर वो मटेरियल क्लासरूम सेटिंग में मौजूद नहीं होगा तो डेफिनेटली बच्चे लिटरेसी बिहेवियर फ्रीक्वेंटली शो नहीं करेंगे, उन्हें उनको शो करने की, उनको एक्सरसाइज करने की, उनको वो खेलने की अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिलेंगी। सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ हमारे सामने आ रही है कि हमारे लिटरेसी को डेवलप करने के लिए पहली इंपॉर्टेंट चीज़ है कि ढेर सारा प्रिंट मटेरियल जो है, वैरायटी ऑफ प्रिंट मटेरियल जो है वो बच्चों के पास अवेलेबल होना चाहिए क्लासरूम में। अब उसकी क्या वैरायटी है वो हम देखते जाते हैं वन बाय वन। मिसाल के तौर पे क्लासरूम ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड बहुत से ऐसी चीज़ें हैं जो क्लासरूम में मौजूद हो सकती हैं, जैसे कि डायरेक्शंस हो सकती हैं, जैसे कि स्केजुअल्स हो सकते हैं जिसमें बच्चों के लिखा हो कि कब किस चीज़ का स्केजुअल है, क्या चीज़ कहाँ पे मौजूद है। आपकी डेली रूटीन का डिस्प्ले हो सकता है जिसके अंदर टाइम टेबल है, जिसके अंदर आपका मील डिस्प्ले का एरिया है, आज इसके अंदर ये लिखा हुआ है कि आपके रोल्स क्या हैं, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या हैं, आपने क्या चीज़ें उठा के कहाँ रखनी है। लेबल्स हो सकते हैं मुख्तलिफ ऑब्जेक्ट्स को, शेल्फ़ को, बुक शेल्फ्स को, अपनी आ, हमारे पास बहुत से बॉक्सेस होते हैं बच्चों के क्लासरूम में जिनको हम लेबल कर सकते हैं और बता सकते हैं कि इस शेल्फ़ में या इस बॉक्सेस में ये चीज़ें रखी हुई हैं। इससे जो है बच्चों की आ, एक तो अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो जाती है उन चीज़ों के बारे में, वोकेबलरी बढ़ती है और फिर एक्सेस भी आसान हो जाती है। बच्चों का काम का डिस्प्ले हो सकता है वहाँ पे, बच्चे लेटर्स लिख रहे होते हैं, नोट्स लिख रहे होते हैं, आ, वो अपनी छोटी मोटी बुक्स बनाते हैं, कार्ड्स बनाते हैं या म्यूरल्स बनाते हैं, हम उसको डिस्प्ले कर सकते हैं, सेलिब्रेट कर सकते हैं बच्चों के काम को, उनकी डिस्कवरीज़ को। उसके अलावा इन डिस्प्लेस के अलावा बच्चे जो एक्सपेरिमेंट्स कर रहे होते हैं क्लासरूम में उसका डिस्प्ले भी लिटरेसी डिस्प्ले ही है। आ, जो आप ऑब्जर्वेशंस कर रहे हैं या बच्चे ऑब्जर्वेशन कर रहे हैं, अगर वो किसी डॉट की ऑब्जर्वेशन कर रहे हैं या बच्चे किसी पौधे की ऑब्जर्वेशन कर रहे हैं, आप उनकी पिक्चर्स का डिस्प्ले कर सकते हैं। आप चार्ट में आ, ऐसे चार्ट पेपर लगा सकते हैं जब बच्चों से रिलेटेड पोएम्स हों, पोइट्री हो, सॉन्ग्स हों और फोटोग्राफ्स हों। सो वैरायटी ऑफ हमारे पास प्रिंट मटेरियल अवेलेबल है। लिंग्विस्टिक रिसोर्सेज क्या हैं? जब हम बच्चों को वैरायटी ऑफ लिंग्विस्टिक रिसोर्सेज देते हैं तो डेफिनेटली उनकी रीडिंग और राइटिंग एनहेंस होती है, सिर्फ एक जैसी नहीं, वैरायटी से। तो हमारे पास क्या क्या वैरायटी मौजूद हो सकती है लिंग्विस्टिक रिसोर्सेज के अंदर? बच्चों की बर्थडे लिस्ट है, अपर लोअर केस के लेटर्स हैं, अब वो लेटर्स हैं जो कि बच्चे गलत लिख देते हैं या वो वर्ड्स हैं जो बच्चों की स्पेलिंग जिसमें कॉमनली गलत आती है, या हमारे पास कोई वर्ड बैंक जो हो सकता है उसकी लिस्ट मौजूद हो। आ, बच्चे जो हैं क्या करते हैं, इंकरेज होते हैं to utilize print to communicate with each other.
और इसके लिए बेहतर होता है कि उनके पास ढेर सारी राइटिंग के रिसोर्सेज मौजूद हों, पेन हो, क्रेयॉन्स हों, मार्कर्स हों, पेपर्स मौजूद हों वहाँ पे। हाई क्वालिटी बुक्स कैसे हो सकता है कि प्रिंट हों और हम बुक्स को भूल जाएं। जब हम बच्चों के लिए किताबें चूज़ करते हैं, ये तो हम पढ़ ही चुके हैं कि हमें वैरायटी ऑफ बुक्स लेनी चाहिए जो वैरायटी ऑफ टॉपिक्स पे हो और जिसमें वैरायटी ऑफ जॉनरास मौजूद हों। आ, आप इसके अलावा छः किस्म के हमारे पास यहाँ पे इम्पॉर्टेंट गाइडलाइंस मौजूद हैं जो हम बच्चों की क्लास में जब किताबें चूज़ करते हैं तो उन्हें सामने रख सकते हैं। पहली चीज़ ये कि अगर वो किताब बच्चों की फेवरेट किताब हो सकती है तो उसकी एक कॉपी ना लें, उसकी बहुत सी कॉपियाँ लें, पाँच छः सात आठ, ताकि बच्चे ग्रुप में सेम कॉपी लेके बैठ सकें या दो तीन बच्चे अपने अपने वर्जन को इकट्ठे बैठ के या अलग अलग बैठ के पढ़ सकें। आप बुक्स कॉमन थीम पे भी आप ले सकते हैं, कॉमन ऑथर्स ले सकते हैं, वो इलस्ट्रेटर जिनको आपको लगता है कि ये आपके बच्चों के लिए ज़्यादा इसकी इलस्ट्रेटेड बुक्स अच्छी हैं, वो ले सकते हैं। सीरीज़ आप किताबों के ले सकते हैं। आ, जब बच्चों के हम रीडेबिलिटी लेवल को देख रहे होते हैं क्लास में, तो ज़रूरी नहीं है कि अगर आपके बच्चों की क्लास का रीडेबिलिटी लेवल वन है तो आप सारी किताबें वन लेवल की लें। कुछ किताबें टू और थ्री लेवल की भी रखें। कुछ बच्चों की रीडिंग स्किल्स डिफरेंट होती हैं और बेहतर होती हैं बाकी क्लास के बच्चों से। वैरायटी ऑफ जनरल्स में पिक्चर बुक भी आ सकती हैं, आपके पास पोइट्री भी आ सकती है, फेरी टेल्स भी आ सकती हैं, शॉर्ट स्टोरीज़ भी आ सकती हैं। वैरायटी ऑफ फॉर्मेट में हमारे पास ऐसी किताबें भी आ सकती हैं जो पेपर बैक हों, जो हार्ड कवर हों, जो बड़ी हों, जो छोटी हों, जो पॉपअप हो सकती हों। सो हमारे पास बहुत ज़बरदस्त किस्म की वैरायटी बुक्स के अंदर मौजूद होती है जो उसको हमें क्लास में इनकॉर्पोरेट करना चाहिए। और क्या है हमारे पास, teacher should make an effort to include a variety of printed material. इन किताबों से हटके variety of printed material teacher क्या खुद से लेकर आ सकता है। कॉमिक बुक्स आ सकते हैं, जोक्स आ सकते हैं, रिडल्स आ सकती हैं, बिल्कुल म्यूज़िक बुक्स हो सकती हैं। और बहुत ही अगर आ, आप अपनी पुरानी चीज़ों को छांटें तो उसमें आपको अपनी फ़ोन डायरेक्टरी भी मिल जाएगी, इस किस्म की चीज़ें भी ला सकते हैं। आप वो बुक ला सकते हैं जिसमें आपको अपनी एथनिक डाइवर्सिटीज़ नज़र आ रही हों, जो पिक्टोरियल बुक्स होती हैं। आ, ऐसी बुक्स हो सकती हैं जिसके अंदर टेलीविज़न के शोज़ हों, कार्टून्स हों, उसके बारे में हों। तो आप वैरायटी ऑफ बुक्स ख़ुद भी सोच सकते हैं, अपने इर्द गिर्द देख सकते हैं और उनको क्लासरूम में एज अ प्रिंट मटीरियल ला सकते हैं और बच्चों को एक अपॉर्चुनिटी दे सकते हैं कि एक वैरायटी ऑफ तरीके से वो अपनी वोकैबुलरी डेवलप करें, अपनी राइटिंग स्किल्स डेवलप करें और अपनी स्पोकन और रीडिंग स्किल्स डेवलप कर सकें।